दो दिवसीय दौरे पर भूटान पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भूटान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ऑर्डर ऑफ द ड्रुक ग्यालपो से नवाजा गया है। इस दौरान भूटान में पीएम के चाहने वालों की भी भीड़ देखने को मिली। साथ ही सम्मानित किए जाने पर पीएम ने इसे दोनों देशों के रिश्तों से जोड़ा है। वहीं आपको भी ये भी बता दें कि सिर्फ चार लोग ऐसे हैं जिन्हें ये अभी तक सम्मान मिला है। क्यों है ये सम्मान खास, चलिए बताते हैं। PM modi ने भूटान की अपनी दो दिवसीय राजकीय यात्रा शुरू करते हुए शुक्रवार को थिम्पू में भूटान के नरेश से मुलाकात की। भूटान नरेश से मुलाकात से पहले PM modi का भव्य स्वागत किया गया। इसके बाद भूटान के राजा ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री narendra modi को ऑर्डर ऑफ द ड्रुक ग्यालपो से सम्मानित किया। इस पर पीएम ने क्या कुछ कहा, आप देखें वीडियो।
आज एक भारतीय के नाते मेरे जीवन का बहुत बड़ा दिन है। आपने मुझे भूटान के सर्वोच्च राष्ट्रीय अवार्ड से सम्मानित किया है। हर अवार्ड अपने आप में विशेष होता ही है, लेकिन जब किसी अन्य देश से अवार्ड मिलता है तो ये भरोसा मजबूत होता है कि हम दोनों देश सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं।
आपको ये भी बता दें, यह भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। PM modi इस सम्मान को पाने वाले पहले विदेशी नेता बन गए हैं, जिसकी वजह से ये काफ़ी खास माना जा रहा है। वहीं अगर ऑर्डर ऑफ द ड्रुक ग्यालपो सम्मान की बात करें तो भूटान में ये सम्मान काफ़ी महत्व रखता है। इसे समाज में जीवन भर की उत्कृष्ट उपलब्धियों और योगदान का प्रतीक माना गया है। ड्रुक ग्यालपो के सम्मान को सभी सम्मानों, अलंकरणों और पदकों पर प्राथमिकता दी जाती है। अपने स्थान के बाद से यह पुरस्कार केवल चार प्रतिष्ठित हस्तियों को प्रदान किया जा चुका है, जिसमें अब PM modi भी शामिल हो गए हैं। आपको ये बता दें, ये सम्मान की घोषणा सालों पहले ही हो चुकी थी, जिसके बाद अब PM modi को यह सम्मान से सम्मानित किया गया है। आपको ये भी बता दें, PM modi को अब तक पंद्रह देश अपने सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित कर चुके हैं। इस जानकारी पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। देश दुनिया की तमाम ऐसी खबरों के लिए देखते रहें inkhabar.